मित्रों, दिवाली के लिए Mrunal Patel की तरफ से आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज का मुद्दा है फोर्थ नवंबर के इंडियन एक्सप्रेस में मुझे एग्जाम के लिए काम की चीज़ें क्या लगी। General studies point of view से तो कम ही माल था, Ethics रिलेटेड कुछ इशू निकालते हैं। इसके अलावा IBPS में ये सब IT, computer, law officer, HR, marketing, वो सब के स्पेशलिस्ट ऑफिसर की रिक्रूटमेंट होने वाली है, उसकी एडवर्टाइजमेंट है। आगे बढ़ते हैं तो page one, World Health Organization ने भारत बायोटेक की कोरोना वैक्सीन जिसका नाम है Covaxin, उसके ग्लोबल यूज़ के लिए परमिशन दी है। उसका फ़ायदा क्या होगा? ये जो इंटरनेशनल डोनर ऑर्गेनाइजेशन वैक्सीन खरीद के गरीब देशों को देते हैं तो उसमें हमारा भी ये वैक्सीन एलिजिबल होगा, तो इसको हम एक्सपोर्ट कर पाएंगे, अपनी Economy में इनकम बढ़े। और जिन भारतीयों ने ये वैक्सीन लिया है, फॉरेन टूर करना चाहते हैं, तो उनके भी वीज़ा के वक्त ये वैक्सीन लिया है कि नहीं, so this is also eligible now, so it will help them. दूसरे समाचार Economy में, आप जानते हैं पा-, Petrol Diesel ऐसे पांच हाइड्रोकार्बन प्रोडक्ट्स पर जीएसटी नहीं लगता है। केंद्र सरकार की एक्साइज ड्यूटी यानी उत्पाद शुल्क और राज्य सरकार का वैल्यू एडेड टैक्स लगता है। कोरोना के दौरान सरकार धीरे धीरे इसको बढ़ा रही थी क्योंकि इनकम टैक्स जीएसटी में पैसा कम आ रहा था और फिर भी गरीब कल्याण और कोरोना के लिए सरकार को पैसा चाहिए था। अभी सरकार ने, मतलब यूनियन गवर्नमेंट ने एक्साइज ड्यूटी Petrol और डीजल पर पाँच रुपये और दस रुपये कम की है, जिसके चलते ये नए प्राइस है, बट वो सब ball by ball comment not important. कुल मिलाकर कारण क्यों हो सकते हैं ऐसा एक्साइज ड्यूटी कट किया। याद करो कल हमने देखा था जीएसटी कलेक्शन इंप्रूव हो रहा है because of the festival season, तो सरकार को लगा इधर Petrol Diesel में टैक्स में कम भी पैसा है तो जीएसटी से एडजस्ट हो जाएगी कलेक्शन टोटल, ताकि अपने गरीब कल्याण योजना चलती रहे। दूसरा, फार्मर को ये रबी सीजन में डीजल जनरेटर चलाने के लिए पैसा चाहिए, सस्ता डीजल चाहिए, और यूपी इलेक्शन आ रहे हैं शायद, तो वो भी। Anyway, so that was the scene of petrol diesel. फिर देखते हैं mains पेपर फोर, उसके अंदर ये challenges in public organisations, dilemmas in public administration, तो एक हुआ स्पोर्ट्स एडमिनिस्ट्रेशन और उसमें Redtapism, लाल फीताशाही। हाँ, तो वो मुद्दा क्या है? मुद्दा कुछ ऐसा है, मुद्दा कुछ ऐसा है कि इंडियन फीमेल हॉकी टीम के कोच, उनका सैलरी का कुछ पैसा बाकी था और उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने उनको कहा कि पच्चीस लाख का इनाम देंगे, वो भी अभी तक उनको नहीं मिला। अब ऐसी कल इंडियन एक्सप्रेस में समाचार आई थी। अब स्वाभाविक ऐसा कुछ होगा तो सोशल मीडिया में भी हंगामा कि देखो कोच को पैसा नहीं दे रहे हैं और ये तो टोक्यो में भी अच्छा प्रदर्शन करवाया वगैरह, तो शायद स्पोर्ट्स के अधिकारी नाराज़ हो गए। तो उनको चेतावनी दी है, मतलब कोच को, कि ये विदेशी कोच ने हमारा सरकारी लैपटॉप वापस नहीं किया जिसके अंदर खिलाड़ियों का सब क्रिटिकल डेटा मौजूद है, तो इसलिए हमने उनकी सैलरी रोक के रखी है और अगर लैपटॉप वापस नहीं करेगा तो पुलिस में इसकी कंप्लेन कर देंगे ये कोच की। और सामने कोच का डिफेंस ये है कि लैपटॉप तो मेरा टोक्यो में ही बिगड़ गया था तो मैं उसको रिपेयर करवा के भेजने वाला था, लेकिन कोई नहीं, अब मैं वो बिगड़ा हुआ लैपटॉप आपको भेज रहा हूँ। खैर, इसमें सोचने के विषय क्या है? ये जो आरोप लगाना कि इसमें सब क्रिटिकल डेटा है और पुलिस कंप्लेन करेंगे, तो इतने साल तक भी तो ये कोच थे, तो इसको अगर डेटा बेचना या चुराना ही होता तो क्या रोक लेने वाला था उसको कंप्यूटर हार्ड डिस्क में कॉपी करने से। तो ये सारा मामला ज़्यादा शांति और परिपक्वता से, with more peace, sensibility and maturity, this could have been handled. लेकिन ये जो सरकारी विभागों में रवैया होता है कि आप किधर शिकायत करो मीडिया में तो तुरंत वो कॉम्बेटेटिव मोड में आ जाते हैं, आक्रामक रवैया अपना लेते हैं। तो ये जो दाग धमकी और लाल फीताशाही का रवैया है, जिसके चलते अच्छे विदेशी कोच भी भारत में उनको फिर कि नहीं ये नहीं आना, ये तो सैलरी तो ठीक पुलिस में हमको फिट करवा देंगे। Similarly even with in India जो टैलेंटेड प्रोफेशनल हैं, साइंटिस्ट, रिसर्चर, इकोनॉमिस्ट, उनको भी सरकारी रिसर्च इंस्टीट्यूट, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में कुछ सैलरी की प्रॉब्लम हो या उनको प्रमोशन नहीं मिल रही हो तो वहाँ पर भी यही सब लाल फीताशाही चलती है। As a result they leave India, move to some other country, brain drain की प्रॉब्लम होती है। तो प्रश्न ये है कि ये सब जो वर्क कल्चर है प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में, there is usually one H R department, human resource development का डिपार्टमेंट, जो ये सब रिक्रूटमेंट, ट्रेनिंग, वर्क कल्चर का ख्याल रखता है। उसका सरकारी इक्विवेलेंट क्या है? Department of personnel and training, कार्मिक प्रशासन और तालीम का विभाग, जो कि उसके द्वारा ये UPSC में एडवर्टाइजमेंट दिलवाई जाती है और आपकी ये IAS वाली एग्जाम हो रही है। So question is this, DOPT के सेक्रेटरी या IAS के यानी IAS के रूप में आप क्या करेंगे ताकि work culture can be improved in the government offices? सरकारी दफ्तरों में कार्य की संस्कृति को बेहतर करने के लिए आप क्या करेंगे? ये एक केस स्टडी हुई। दूसरा है रोल ऑफ Pressure Grps, ये मेंस पेपर टू का मामला। उसमें यह है कि हरियाणा और उत्तर प्रदेश में ऐसे राज्य सरकारों ने कानून बनाए हैं कि पब्लिक प्राइवेट प्रॉपर्टी को तोड़फोड़ करेगा कोई ये रैली प्रदर्शन धरने के दौरान तो उसके सामने जुर्माना वसूला जाएगा। मध्य प्रदेश सरकार भी कुछ ऐसा कानून बनाने जा रही है ताकि जितना भी नुकसान किया प्रदर्शनकारियों ने उसका दुगना उनकी पेनल्टी में लिया जा सके। तो वैसे इंडिविजुअल स्टेट ने ऐसे कानून बनाए, that is not important for UPSC. UPSC में हमें उसे अलग तरीके से देखना है। Mains paper two General Studies में मुद्दा है रोल ऑफ Pressure Grps. अब प्रेशर ग्रुप तो वो तो सत्याग्रह और शांति से भी काम कर सकते हैं, लेकिन अगर अलग-अलग स्टेट गवर्नमेंट ऐसे कानून बना रहे हैं वो क्या दिखाता है? वो ये दिखाता है कि ये जो भी Pressure Grps हैं Religion, farmer, caste reservation या कुछ भी, तो वो सब दबाव समूह आजकल हिंसा और तोड़फोड़ को अपनी बात मनवाने का एक ज़रिया मान रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा तोड़फोड़ हो रही है तभी तो ऐसे एक एक कानून बनाए जा रहे हैं। सो वो चिंता का विषय है। आगे बढ़ते हैं, पाकिस्तान। भारत की कोई फ़्लाइट जा रही थी श्रीनगर से शारजाह, लेकिन इन्होंने अपनी एयर स्पेस से जाने नहीं दिया, तो हमको मुड़ के जाना पड़ा, चालीस मिनट और लगे। अब ऐसा पाकिस्तान क्यों करेगा? शायद वो डिप्लोमेटिक बार्गेनिंग करना चाहता है भारत से कि आप हमारी चीज़ों पर टैक्स कम लगाइए और फिर हम इसे देखेंगे वगैरह। आगे बढ़ते हैं, page eight, Polity-Election and Defection. कई बार ये होता है विधायक चुन के तो आते हैं एक पार्टी से, लेकिन फिर दूसरी पार्टी में चले जाते हैं, जिसके चलते फिर वो एंटी डिफेक्शन के हिसाब से कई बार उसको रिज़ाइन करना पड़े या उसको निकाल दिया जाए, और फिर वो वापस चुनाव उसकी जगह कोई और लड़ेगा कि नहीं, तो सरकारी इलेक्शन मशीनरी का बेकार होती है, वापस सब चुनाव करवाने पड़ते हैं, उपचुनाव। तो त्रिपुरा राज्य सरकार ने एक ऐसा नया नियम बनाया है कि अगर किसी एमएलए को पेंशन चाहिए तो वो तभी मिलेगा अगर उसने पाँच साल तक एमएलए के रूप में रहा है, वरना ऐसा नहीं दो महीने के बाद छोड़ के चला गया, रिज़ाइन किया, नहीं चलेगा। आगे बढ़ते हैं, Ethics, Juvenile Delinquency, किशोरों में बढ़ती हुई आपराधिकता। तो उसका एक मामला कुछ आज न्यूज़पेपर में हमें देखने के मिले कि हाईवे है और गांव के किशोर टीनेजर्स पत्थर फेंकते रहते हैं और गाड़ियों के कांच टूटते हैं, एक्सीडेंट होते रहते हैं। So this is a problem. अब इसमें सोचना ये है कि आप अगर ऐसा सॉल्यूशन देते हैं कि ओके पूरे हाईवे पर सौ किलोमीटर का जो मान लीजिए खेड़ा या आणंद से हाईवे है ये, उस पर सीसीटीवी और ड्रोन लगा देंगे, पर आप सोचिए रूरल पुलिस के पास इतना Budget नहीं होता चौबीस घंटे ऐसा कुछ कर सके। मान लीजिए आप एसपी हैं और गांव के बुज़ुर्गों से मिलने जाते हैं कि इसका कुछ सॉल्यूशन निकाला जा सके, लेकिन वो बुज़ुर्ग अपनी कुछ और रागा राग शुरू करे कि नहीं ये तो बच्चे स्कूल और कॉलेज बंद है इसलिए ऐसा कर रहे हैं, तो सरकार की गलती है। दूसरा कि ये जो बच्चे हैं वो तो मजदूरी करने के लिए जाते हैं खेतों में और वो बड़ी-बड़ी गाड़ियों में अमीरों को देखते हैं तो उनको दुख होता है, जलन होती है कि हम कभी ऐसा हासिल नहीं कर पाएंगे, इसलिए आक्रोश में पत्थर फेंक रहे हैं कि हमारे पास ये सब क्यों नहीं है, तो इसमें भी सरकार जिम्मेदार है कि हम लोग गरीब क्यों हैं। और तीसरा कि अगर आप हमारे गांव के बच्चों को पकड़ेंगे तो हम भी धरना प्रदर्शन और रास्ता रोको करेंगे। So case study question is this कि अगर आप सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस हैं तो आप इसको कैसे एड्रेस करेंगे। Another case study also for Juvenile Delinquency. इसमें यह हुआ कि एक Petrol Pump पर दो किशोर स्कूटर में पेट्रोल भरवाते हैं और जाते वक्त जलता हुआ पटाखा फेंक के जाते हैं। पुलिस ने सीसीटीवी से नंबर प्लेट मिला होगा और फिर उनको पकड़ लिया। अब पकड़ लिया तो उन पर अलग-अलग धाराएं लगाई हैं कि endangering the life and property वगैरह। लेकिन इसमें कुछ स्थानिक राजनेता मान लीजिए आ जाते हैं कि नहीं ये तो आतंकवाद, sleeper cell, lone wolf attack, एकल भेड़िया हमला ऐसा भी हो सकता है, आपने सिंपल वाली क्यों प्रॉपर्टी डैमेज की सब धाराएं लगाई है, यूएपीए, एंटी टेरर एक्ट ऐसा सब धारा लगाओ इस पर, नहीं तो कम से कम कल्पेबल वो होमिसाइड के लिए मनुष्य वध का प्रयास है, ऐसे आप आईपीसी की धारा लगाइए ताकि इसको और ज़्यादा सख्त सज़ा हो सके। और अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो हम पुलिस थाने के बाहर प्रदर्शन करेंगे। एक बात। दूसरा, ये जो किशोरों को पकड़ा गया, अरेस्टेड टीनेजर्स, वो तो ये कह नहीं हम तो बस ऐसे ही मौज मस्ती के लिए कर रहे थे, हम किसी को मारना नहीं चाहते थे। और उनके माँ बाप भी पुलिस थाने पहुंच गए और वो दूसरा राग अलाप रहे हैं कि हमारे बाबू सोनों को छोड़ दीजिए, ये तो पबजी और मिर्जापुर देख के इनका दिमाग भ्रष्ट हो गया है, बाकी ये कोई आतंकवाद नहीं फैला रहे थे और किसी को मारना भी नहीं चाहते थे। तब इस पूरे मामले में डीसीपी के रूप में आप क्या करेंगे? That is the question. आगे बढ़ते हैं पेज टेन। अब उसमें सब Explained Series, लेकिन कुछ काम की मुझे नहीं लगी। पहला कि रोड एक्सीडेंट में तेंदुए मर रहे हैं, अब वो तो कौन सी स्पीसीज कहाँ पर, वो सारा एक बार में आप कंप्लीट करो। फिर मोलनुपिराविर, वो कोरोना की एक दवाई है और उसका कैसे फास्ट प्रोडक्शन हो रहा है उसकी रिसर्च चल रही है। हाईकोर्ट ने तमिलनाडु में वनियार समुदाय का स्पेशल कोटा रिजर्वेशन आरक्षण क्यों रद्द किया, ये मामला हम एक दो दिन पहले पढ़ चुके हैं। मेघालय का मैट्रिलिनियल इनहेरिटेंस सिस्टम और वो खासी समुदाय में सबसे छोटी बेटी को सारी प्रॉपर्टी मिले, उसको अब चेंज करके बाकी सभी जो जितने बच्चे हैं उन सबको प्रॉपर्टी डिस्ट्रीब्यूशन हो, ऐसा उनकी कुछ हिल काउंसिल नियम बनाने जा रही है, लेकिन राज्य की विधानसभा में पास हो तभी लागू होगा। ये पूरी चीज़ भी हम आगे पढ़ चुके हैं। So there is nothing new to learn. ये तो शायद दिवाली की छुट्टी में उनके खुद के लोग छुट्टी पे गए हों तो पुरानी न्यूज़ वापस चला रहे हैं। Page twelve and thirteen, MNREGA scheme में क्या प्रॉब्लम्स है, मेरे ख्याल से कल ही हमने पढ़ लिया था। अब ये द हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस दोनों के पास लिखने को कुछ नहीं हो तो वही सब या तो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे या मनरेगा का रोना धोना शुरू करते थे। ऐसी कॉलम वो एक बार जान लिया फिर बार बार जानने में कुछ खास नहीं। फिर ऐसी कुछ और कॉलम, अब आप जानते हैं ये Glasgow में क्लाइमेट चेंज समिट हो रही है तो रोज़ एक दो एक दो जने आ जाएंगे, हमको ये बोलना है वो बोलना है, सरकार ने किया वो प्रशंसनीय है कि नहीं या क्या गलती है।
पढ़नी चाहिए एक हद से ज़्यादा नहीं, क्योंकि ज़्यादातर ऐसे कॉलम में कुल मिलाकर बहुत पढ़ो तो वो कहना क्या चाहते हैं कि if you are an IAS officer तो आपने सरकार को ये कहना चाहिए कि मुकेश अंबानी की पेट्रोलियम रिफाइनरी को बैन कर दो, भले अपने को कॉरपोरेशन टैक्स, एक्साइज वगैरह में जो आमदनी हो उसको बैन कर दो, भले उधर से फोर्टी थाउजेंड लोगों की नौकरी चली जाए, बैन कर दो, वो सबको तो केरला टूरिस्ट डिपार्टमेंट नौकरी दे देगा। सो दैट इज़, ज़्यादा पढ़ो तो वही उनकी अल्टीमेटली सॉल्यूशन दिखती है। That is not the role of IAS. हमने सब जगह बैलेंस करना है, एनवायरनमेंट भी प्रोटेक्ट करो, टैक्स कलेक्शन भी अच्छा हो, भले पेट्रोलियम रिफाइनरी से हो, वर्कर्स को जॉब्स भी मिले। So you have to find a sustainable way to handle all this thing rather than taking some extremist approach की कुछ नहीं होना चाहिए। स्वीडन में ग्रेटा थनबर्ग सब बोल सकती है, लेकिन वहाँ पर उनके पास wind energy, nuclear energy, tidal energy सब है, भारत के पास देर आर प्रॉब्लम्स। आगे चलते हैं, एक और मुद्दा है Ethics. अब Ethics में साउथ इंडिया के एक मशहूर फिल्म स्टार पुनीत राजकुमार कसरत करने के बाद लौटे और हार्ट अटैक में उनकी देहांत हुई। उसके बाद टीवी चैनल पर बहुत सारी डिबेट चल रही है। वो डिबेट के नाम पर आधी अधूरी हेल्थ इंफॉर्मेशन, हेल्थ एडवाइजरी दी जा रही है कि सभी पुरुषों ने फोर्टी एज पर सीटी स्कैन करवाना चाहिए। तो यहाँ कॉलमनिस्ट का ये कहना है कि अगर आपकी कोई हेल्थ प्रॉब्लम नहीं है तो ज़बरदस्ती ऐसे सब टेस्ट करवाने का कोई मतलब नहीं है, उससे पैसा ही बिगड़ता है और बेसिक बेफिजूल में जो भी एक्सरे या इलेक्ट्रॉनिक रेडिएशन शरीर में आए तो साइड इफेक्ट करता है। So that is one thing. और दूसरा, आप याद करें इससे पहले भी ये कोरोना के दौरान प्लाज्मा थेरेपी की बहुत हवा बनाई गई थी और बाद में तो वो सरकारी संस्थानों ने ही बोला कि ये कोई मेन ट्रीटमेंट नहीं है और इससे कोई बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता है। उसी तरह रेमडेसिविर दे दनादन सबको प्रिस्क्राइब करने का मास हिस्टेरिया, सामूहिक पागलपन चला था। हालांकि वो तो एकदम क्रिटिकल केस में ही देना चाहिए, लेकिन उसका भी ये सब डर का माहौल फैलाकर हॉस्पिटल वालों ने बहुत सारा पैसा वो छाप चुके हैं। तो इस प्रकार की TV debate is not helping the people but it is helping the hospital money making exercise. प्रश्न हो कि ऐसा क्यों चलता है? क्योंकि बहुत बार ऐसी टीवी डिबेट में जो डॉक्टर को बुलाया जाता है वो असल में उसका हेल्थ एक्सपर्ट है ही नहीं, वो कैंसर के डॉक्टर को डायबिटीज़ की बात करने के लिए बुलाए, जो भी सस्ते में मिल जाए उस पैनलिस्ट को बिठा दो। दूसरा कि जो न्यूज़ एंकर है उसने भी ज़्यादा मैच्योरिटी और एक्सपीरियंस के साथ इन चीज़ों को, डिबेट को हैंडल करना चाहिए। लेकिन आप पाएँ कि ज्ञान और परिपक्वता, नॉलेज एंड मैच्योरिटी के हिसाब से न्यूज़ एंकर थोड़ी बनते हैं। वो तो कौन ज़्यादा खूबसूरत है और कौन ज़्यादा चिल्ला सकता है, उस हिसाब से रिक्रूटमेंट नौकरियां दी जा रही हैं। So question is this, National Medical Commission जो कि डॉक्टर्स की एजुकेशन रेगुलेशन का काम देखता है, सपोज आप उसके चेयरमैन हैं तो आप क्या करेंगे? दूसरा प्रश्न, if you are the secretary of Ministry of Information Broadcasting तो आईएएस ऑफिसर के रूप में आप क्या करेंगे? What guidelines could be issued, what other practices could be done वगैरह।
फिर एक कॉलम है हिस्ट्री कल्चर के बारे में, तो कुछ दिन पहले वो याद करो फैब इंडिया ने कुछ जश्न रिवाज निकाला था और फिर हिंदू समुदाय के कुछ लोगों ने विरोध किया था। तो कॉलम में सब ऐसा बोला है कि भारत की भाषाओं में उर्दू, पर्शियन ये सब का बहुत प्रभाव है। अलग अलग आप चीज़ों को देखें तो 300 से ज़्यादा हिंदू कास्ट ऐसी है कि जिनका असल नाम उर्दू या पर्शियन चीज़ों से इन्फ्लुएंस होके आया है। फिर अलग अलग कैसे सब दिल्ली सल्तनत और मुग़ल बादशाहों ने अलग अलग हिंदू पुराणों का, वेदों का ट्रांसलेशन करवाया। वो सब चीज़ इधर मैंने दी है, आराम से पढ़ लेना। वो मिडीवल हिस्ट्री और उसमें वो इस बार कुछ पूछा था भवभूति क्या था, नाट्यकार थे, आर्कियोलॉजिस्ट थे, और तो थोड़ी बहुत समझ होनी चाहिए ये सब चीज़ों की, person related to medieval history. आगे पेज थर्टीन पर भी एक कॉलम है regarding value system of urban middle class. शहरी मध्यम वर्ग का रवैया, मूल्य व्यवस्था कैसी है, तो वो कुछ अर्बन फ्यूडलिज्म दिख रहा है उसमें, शहरी सामंतवाद। सामंत क्या करते थे, नीचे गरीबों का एक्सप्लॉयटेशन। तो इधर भी वो कुक, ड्राइवर और शॉप में जो दुकान में काम करने वाले मजदूर, टाइम पे उनको पैसा नहीं दिया जाए, वो गांव में चले जाएं, उनकी कुछ मदद नहीं, और ख़ुद सब मिडिल क्लास कंफर्ट में रह के social media, e learning websites, online food delivery, लेकिन बाकी सब लोगों का क्या हो रहा है उसकी भी उन्होंने और चिंता और मदद करनी चाहिए। जैसे कि सिटीजन यानी नागरिक होना अब वो सेकेंडरी, द्वितीय या गौण वस्तु हो गई है। कंज्यूमर के रूप में मेरे क्या अधिकार हैं वो मेरी प्राइमरी चीज़ हो गई है। ऐसा एक पोस्ट ग्लोबलाइजेशन इफेक्ट या मिडिल क्लास वैल्यू सिस्टम, वो Ethics वगैरह में सोचने लिखने के मुद्दे। फिर पेज फोर्टीन पर प्लेसेस इन न्यूज़ में वाराणसी के काशी विश्वनाथ मंदिर में अन्नपूर्णा माता की ऐसी मूर्ति जो पहले कनाडा कोई चुरा के ले गया था या कहीं, तो वो वापस आ रही है। फिर पेज सिक्सटीन में भी ऐसे कुछ कल्चर और फेस्टिवल के समाचार। Ethics, मी टू। चीन में एक टेनिस महिला खिलाड़ी ने चीन के वाइस प्रीमियर, अब जानते हैं उधर होते प्रेसिडेंट शी जिनपिंग, फिर नीचे होंगे उनके प्रीमियर, तो शायद प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर और वाइस प्रीमियर मतलब या तो डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर या कैबिनेट मिनिस्टर लेवल का जो होगा व्यक्ति, उसके खिलाफ बलात्कार का आरोप लगाया। लेकिन हुआ ये कि जैसे ही उसने इंटरनेट पे ये पोस्ट डाली, कुछ ही सेकंड में हटा दी गई, और अभी उस महिला का नाम या टेनिस के साथ उसके कुछ भी आप सर्च करो चाइना में कुछ नहीं मिलेगा, बिकॉज चाइना के भीतर उनकी सरकारी फायरवॉल सब कुछ ब्लॉक कर देती है। तो इसमें हमको सोचने का क्या विषय है, ये जो पूरी मी टू मुहिम हुई थी वो सोशल मीडिया में ट्रेंड करके हुई थी, लेकिन अगर सरकारी जब पूरी सोशल मीडिया को ही ऐसे ब्लॉक करवा दे, then women can not show their grievances, क्योंकि हर एक महिला कोई न्यूज़पेपर में मैं लिखूं तो न्यूज़पेपर में तो सबके बातों को रखा नहीं जा सकता, क्योंकि पेज लिमिट होती है, एडवर्टाइजमेंट रेवेन्यू चाहिए। और दूसरा ये सोचना कि economic growth and poverty removal ये होगा तो अपने आप रामबाण इलाज है और फिर कोई लैंगिक हिंसा होएगी नहीं, तो चीन में नहीं होनी चाहिए, लेकिन हो रही है सरकारी मिनिस्टरों द्वारा भी और वो अलीबाबा प्राइवेट सेक्टर कंपनी द्वारा भी। फिर रशिया का जिरकॉन मिसाइल जो उनकी नेवी में फिट किया जाएगा। यूनिसेफ ने कहा है कि अफगानिस्तान के टीचर्स को हम डायरेक्ट सैलरी दे पाए ऐसी व्यवस्था बनाएंगे, क्योंकि तालिबान सरकार के द्वारा भेजा तो या तो वो देंगे नहीं, या तो फिर गर्ल एजुकेशन के लिए पैसा जाए नहीं वगैरह। आगे बढ़ते हैं पेज 18 Economy. वैसे जानने लायक कुछ नहीं, वो पुरानी सब चीज़ें वापस चल रही हैं। US taper tantrum, taper crisis, वो बात क्या है? कोरोना के दौरान क्या हुआ होगा, अमरीकी central bank US Federal Reserve बाज़ार से बॉन्ड खरीदेगी और उनको ढेर सारा इन्वेस्टर्स को सामने पैसा अनलॉक हो जाए। तो आप ऐसा विजुलाइज करो कि ये बड़ा सा डैम है और ढेर सारा इसमें से डॉलर का पानी का बहाव आ रहा है, जिसके चलते लोन सस्ते रहें, Economy में लोग शॉपिंग ज़्यादा करें वगैरह। लेकिन एक हद से ज़्यादा ऐसा डॉलर बहुत बढ़ जाए तो महंगाई भी बढ़ा सकता है अगर बाज़ार में उतनी गुड्स एंड सर्विसेज ना हो। तो अब अमेरिकन फेडरल रिजर्व को ये लगता है कि ठीक है, अब वापस डॉलर सप्लाई थोड़ा कम करते हैं, तो मतलब डैम का पानी कम कैसे कर सकते हैं, अब गेट को बंद करना शुरू करो। गेट को कैसे बंद करेंगे, यहाँ पर पहले जो बॉन्ड खरीदते होंगे वो इन्वेस्टर से वापस, उसमें धीरे धीरे कटौती करेंगे कि एक महीने में 50 बिलियन नहीं, अभी 25 बिलियन के ही बॉन्ड्स वापस खरीदेंगे, रीपर्चेज करेंगे। ऐसा धीरे धीरे क्रमिक कटौती होगी तो डॉलर की सप्लाई कम हो जाएगी, जिसके चलते डॉलर वाले लोन महंगे हो जाएं और उसके चलते भारत में प्रॉब्लम आ सकते हैं कि ये फॉरेन इन्वेस्टर अपना पैसा इधर से निकाल के उधर वापस ले जाए। क्यों? समझो अमेरिका में अगर लोन इंटरेस्ट रेट 4% की जगह 6% हो गए तो अमेरिकी फॉरेन इन्वेस्टर जिसने अभी पैसा भारत में पार्क किया वो वापस उठा के क्यों ले जाएगा इधर? उसको शेयर बाजार में अभी तो गिर रहा है, कुछ दिनों से हमने देखा था, इधर 3% उसको रिटर्न मिल रहा हो तो वो वापस उधर चल जाए कि बैंक में 4 टका ब्याज है तो मैं किसी को 3.5% पे लोन दे दिलवा दूँ अपने पैसों से, एंड इट विल हेल्प. वो पूरी चीज़ अब और क्या होगी तो definitely next year economy updates के लिए मेरी विन 22 सीरीज़ आएगी फरवरी महीने से, उसमें हम देखेंगे। उसी तरह ये कैन एनर्जी और भारत सरकार के बीच वो सब कैपिटल गेन्स टैक्स और रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स का मामला, वो क्या था हम पढ़ चुके हैं। विन 20 सीरीज़ 21 सीरीज़ में लास्ट लेक्चर जो मैंने अक्टूबर में लिया था, मेरे ख्याल से 5 अक्टूबर, फ्री का ही था, देख, देख लेना आप, उसमें हम सब पढ़ चुके हैं वो रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स क्या था, सरकार ने उसको कैसे हटाया। हाँ, तब कुल मिलाकर बात यह है कि केन कंपनी ने ये कहा है कि हम जो पहले कर रहे थे कि पेरिस में और अमेरिका में भारत की प्रॉपर्टी एयर इंडिया के विमान को जब्त करवा लेंगे अपना कॉम्पेंसेशन लेने के लिए, वो सारे लिटिगेशन हम बंद कर देंगे। और सामने भारत सरकार ने कहा कि हम आपसे जो टैक्स मांग रहे थे वो वाली चीज़ भी बंद कर देंगे।
पेज 19 पर अपॉइंटमेंट में <clears throat> राहुल द्रविड़ टीम इंडिया के हेड कोच। पेज 20 पर कुछ यॉर्कशायर क्लब में रेसिज्म की प्रॉब्लम हम पढ़ने नहीं बैठेंगे। <clears throat> फॉर अ सिंपल रीज़न, पिछले साल से लेके अब तक स्पोर्ट्स में रेसिज्म के मामले में बहुत सारे केस स्टडी और बोल बच्चन का माल हम पहले ही बटोर चुके हैं, वो मेरी एक्सेल फाइल में आप देख लो। देखिए ये मेरी website Mrunal dot O R G slash current, उसमें मैंने अक्टूबर थर्टी फर्स्ट तक जितना करंट था वो सब जो मैं TELEGRAM में भी अपलोड करता हूँ और बहुत सारा माल जमा हो जाए तो एक्सेल में डाल देता हूँ, वो मैंने डाल दिया। तो ये सब आप देखिए, ये, ये भी नया भी पुराना भी, उसमें Ethics वाला फिल्टर करके आप पढ़ते रहो आराम से, यू हैव सफिशिएंट कंटेंट। उसमें से आपको रेसिज्म इन स्पोर्ट्स का बहुत सारा माल पहले ही मिल जाएगा। तो अलग से अब हर बार Explained Series पढ़ने का बहुत फ़ायदा नहीं, सिवाय कि और कुछ जोरदार निकले। तो ये था दिवाली का न्यूज़पेपर। अभी कल परसों में इंडियन एक्सप्रेस कब उसकी छुट्टी रखता है तो उस हिसाब से मैं भी ये वीडियो बनाने में छुट्टी रखूँगा। तो once again happy Diwali to all of you and see you next time.